Hello dear students, welcome to our channel iPaper Classes. दोस्तों जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि मैं डेली आपके लिए दोस्तों शाम के समय लेके आता हूं जनरल साइंस का एक प्रैक्टिस सेट। किसका दोस्तों? जनरल साइंस का, जिसमें हम करते हैं दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट 25 क्वेश्चन, ठीक है, जो आपके एग्जाम के ओरिएंटेड हैं दोस्तों, ठीक है ना। इसमें हम दोस्तों 25 क्वेश्चन करेंगे जो आपके एग्जाम को दोस्तों रूबरू कराने के लिए, जिससे आपके एग्जाम में दोस्तों मो भैया क्या मतलब बढ़िया नंबर आ जाए दोस्तों। इस वजह से हम करते हैं इस क्लास को डेली शाम के समय। तो चलिए दोस्तों सेशन को स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले सभी को नए साल की मुबारक, सभी को हैप्पी न्यू ईयर, आपको आपकी पूरी फैमिली को iPaper Classes की ओर से, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों कैसा रहा आज आपका दिन, एक बार हमें कमेंट ज़रूर करना कि सर एकदम बढ़िया रहा। और दोस्तों हमने आपके लिए दोस्तों क्या बनाई थी, एक मैराथन क्लास बनाई थी स्टूडेंट्स। कौन सी मैराथन क्लास कराई थी आपके लिए? सोशल साइंस की 11 बजे से वो हमारी चली थी दोस्तों, ठीक है। काफ़ी अच्छा रेस्पॉन्स रहा आपका भी उसमें। और बाकी दोस्तों जिस भी भाई ने नहीं देखी है वो जाके देख लेना, क्योंकि हमने दोस्तों वो डाल दी है, ठीक है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अब जो दोस्तों आपकी मतलब क्या, अब स्टार्ट करते हैं दोस्तों हम क्लास को क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं दोस्तों, टाइम वेस्ट ना करते हुए दोस्तों। और उम्मीद है कि दोस्तों आपका 2022 एक नई उमंग और नई उत्साह के साथ आया होगा, आपने काफ़ी अच्छा दिन आपका व्यतीत हुआ होगा, ठीक है ना स्टूडेंट्स। तो स्टार्ट कर लेते हैं दोस्तों सेशन को। मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है, आप ऑलरेडी जानते हैं क्योंकि डेली क्लास होती है ये। आज का जो सेट है 9 है, ठीक है। उससे पहले मैं आपको 8 सेट कंप्लीट करा चुका हूँ, हर सेट में 25 क्वेश्चन कराया है दोस्तों, ठीक है ना। और हर सेट के हम कम से कम 4 ऑप्शन को एनालिसिस करते हैं, तो उस हिसाब से आपके हो जाते हैं कितने दोस्तों, लगभग 800 क्वेश्चन, ठीक है। 800 क्वेश्चन हम अब तक तैयार कर चुके हैं, ठीक है ना स्टूडेंट्स। तो सेशन को स्टार्ट कर ले रहे हैं। स्टार्ट करने से पहले आपसे मेरी एक ही रिक्वेस्ट है, जैसे कि आप सभी लोग जानते ही होंगे कि एक बार चैनल को अगर नए हो, नए स्टूडेंट हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है ना। तो चलिए दोस्तों सबसे पहला स्क्रीन पर आपके क्वेश्चन है वो देख पा रहे होंगे क्या है। लेज़र प्रिंटर में किस तरह के लेज़र का प्रयोग किया जाता है दोस्तों? जो लेज़र प्रिंटर होता है आपका कंप्यूटर में, उसमें दोस्तों किस तरीके के प्रिंटर का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। What type of a laser in used a laser printer, ठीक है स्टूडेंट्स। तो सबसे पहले हम इस क्वेश्चन का आंसर जान लेते हैं, फिर मैं थोड़ा सा इसके बारे में बताऊंगा आपको, ठीक है। तो लेजर प्रिंटर में हम कौन से लेजर प्रिंटर का यूज करते हैं दोस्तों, इसमें आपको हो जाएगा आपका बताइए सेमीकंडक्टर लेजर, या फिर दोस्तों एक्सोमर, या फिर डाई, या फिर दोस्तों गैस लेजर। आपके दोनों ऑप्शन ये वाले तो है ही नहीं इसमें, ठीक है ना। तो ये दोस्तों आपका कहलाता है इसमें सेमीकंडक्टर लेजर। लेजर प्रिंटर में दोस्तों हम सेमीकंडक्टर लेजर प्रिंटर का यूज करते हैं। अब मैं आपको बताऊं दोस्तों प्रिंटर कितने टाइप के होते हैं, अगर एक थोड़ी सी आप नॉलेज रखना रखना चाहोगे तो ये दो टाइप के होते हैं दोस्तों। एक तो होता है आपके इम्पैक्ट और एक होता है दोस्तों आपका नॉन इम्पैक्ट, ठीक है। इम्पैक्ट और नॉन इम्पैक्ट होते हैं दोस्तों, दो प्रिंटर होते हैं हमारे I M P A T C, ठीक है ना। हाँ, और हम जो दोस्तों मोस्टली यूज करते हैं नॉन इम्पैक्ट यूज करते हैं, जिसमें आपका एक तो होता है लेजर, ठीक है स्टूडेंट्स, एक तो होता है आपका कौन सा लेजर, एक होता है दोस्तों आपका <clears throat> इंक जेट, कौन सा स्टूडेंट्स? इंक जेट, ठीक है। तो ये दो दो प्रिंटर आपके यूज करते हैं। और हम बात करें दोस्तों इस लेजर की, ठीक है ना, हम इस लेजर की बात करें स्टूडेंट्स। चलिए दोस्तों लेजर के बारे में एक बात और मैं आपको बता दूं खास, जो आपके फिजिक्स से रिलेटेड है। लेजर की फुल फॉर्म क्या है स्टूडेंट्स? लेजर की फुल फॉर्म लाइट, क्या है स्टूडेंट्स? लाइट एम्प्लीफिकेशन, एम्प्लीफिकेशन, ठीक है स्टूडेंट्स, और by stimulated, stimulated sorry L A T E D sorry stimulated emission of radiation, emission of radiation, ठीक है। ये आप जानते ही होंगे, नहीं जानते होंगे तो एक बार आपका रिवीजन हो जाएगा। कैसा लगा दोस्तों एक बार जरूर थम्स अप कर देना और सेशन को अपने स्टूडेंटों के बीच में बहुत अच्छे तरीके से शेयर कर दो जिससे सभी को पता लग जाए, ठीक है। तो ये आया समझ में दोस्तों, हम लेजर का यूज करते किसमें? अगर दोस्तों मैं इस फिजिक्स वाले लेजर की बात कर रहा हूँ, फिजिक्स वाले, क्योंकि दोस्तों मैं इसको घुमा के लेके आ गया हूँ फिजिक्स में, कंप्यूटर के लिए तो ये इनफ था, बस इसका पहला आंसर था। बस फिजिक्स वाले में लेजर की यूज हम दोस्त करते हैं आपकी जो डीएनए की दोस्तों संरचना होती है ना, उसकी सिक्वेंसिंग में, डीएनए की सिक्वेंसिंग में हम इसका यूज करते हैं स्टूडेंट्स। बार कोड को पढ़ने में इसका यूज करते हैं, समझते हो ना, बार कोड को पढ़ने में यूज करते हैं इसका। तो बहुत सारे तरीके से होता है दोस्तों किसका यूज, लेजर का यूज। एक क्वेश्चन आपसे पूछना चाहूंगा दोस्तों, जो फोटो स्टेट मशीन होती है आपकी, जीरोक्स कराने वाली जो मशीन होती है स्टूडेंट्स, फोटो स्टेट जो मशीन होती है स्टूडेंट्स, जो वो कौन सी गैस का उत्सर्जन करती है, वो कौन सी गैस का उत्सर्जन करती है, ठीक है ना, कौन सी गैस का उत्सर्जन करती है, बताना जरा कौन सी गैस का उत्सर्जन करती है दोस्तों। ये करती है, मैं आपको बताऊं दोस्तों, पहले एक बार आप मुझे कमेंट करो कि सर ये वाली गैस का उत्सर्जन करती है, कौन सी मशीन, फोटो स्टेट मशीन जो जीरोक्स कॉपी कराती है, ठीक है, बताना जरा मुझे फास्ट। और सेशन को अपने दोस्तों के बीच में शेयर कर दीजिए। और सभी को मेरे नए साल की मुबारकबाद, सभी का दिन अब बढ़िया हुआ होगा और 2022 में दोस्तों आप अपने ड्रीम्स को बहुत अच्छे तरीके से अचीव करेंगे, क्योंकि 2022 दोस्तों वैकेंसी के लिए आपके लिए भरमार वैकेंसी लेके आ भी चुका है। एसएससी में दोस्तों आपका कैलेंडर ऑलरेडी जारी हो चुका है, डीएसएसबी में ऑलरेडी जारी हो चुका है स्टूडेंट्स, ठीक है ना। बाकी दोस्तों आपके स्टेट में इलेक्शन है तो उसके हिसाब से भी हर स्टेट में उम्मीद है वैकेंसी तो होंगी ही होंगी। तो ये दोस्तों करता है आपकी कौन सी, ओजोन, कौन सी दोस्तों, ओजोन ओ थ्री, ठीक है ना, ओजोन गैस का उत्सर्जन करते हैं दोस्तों। जब फोटो कॉपी कराते हैं ना तो ऐसा याद कर लेना, इसे कहते हैं दोस्तों मछली जैसी सड़ी गंध आती है, मछली की सड़ी गंध, मछली की जैसे मछली की सड़ी गंध होती है ना दोस्तों, इस तरीके की होती है इसकी महक, जो इसकी स्मेल होती है, ठीक है, ओजोन गैस का उत्सर्जन होता है। आगे चलो दोस्तों, कैसा लगा पहला क्वेश्चन, एक बार थम्स अप जरूर कर देना कि सर मजा आ गया एकदम। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपकी स्क्रीन पर दोस्तों, काले वस्त्रों के मुकाबले श्वेत वस्त्र शीतल के होते हैं। जो दोस्तों ठंडे कपड़े होते हैं यो यो सॉरी सफेद कपड़े होते हैं ठंडे क्यों होते हैं? ये दोस्तों बात हो रही है गर्मियों की, ठीक है ना, गर्मियों में।
क्या होता है दोस्तों जब हम आ, क्या होता है दोस्तों जब हम पसीने लेते हैं या फिर दोस्तों हमारे अंदर से जो ऊष्मा निकलती है ना, वो क्या होती है दोस्तों, बाहर से हवा लगती है और दोस्तों ये बॉडी है हमारी, ठीक है ना, तो जब आपस में दोस्तों एक दूसरे कॉन्टैक्ट होता है तो जो, जो सफ़ेद कपड़े होंगे दोस्तों वो as compare to other colour के कपड़ों के हिसाब से दोस्तों ज़्यादा ठंडे मतलब ज़्यादा ठंडे होते हैं, ठीक है ना, ज़्यादा ठंडे प्रतीत होते हैं। तो ये देखिएगा, आपने देखा होगा दोस्तों काले वस्त्रों जब सूर्य के साथ में जाते हैं तो उसके इम्पैक्ट में दोस्तों उस पर क्या प्रभाव पड़ता है, तो ज़्यादा वो एब्जॉर्व करते हैं ब्लैक कलर जो होता है दोस्तों, इस वजह से गर्मी भी ज़्यादा लगती है। तो ये तो होता है दोस्तों ब्लैक कलर के लिए, वाइट कलर के लिए होता है। और दोस्तों देखिएगा, आपने देखो गर्मियों में अधिकतर लोग वाइट कलर के कॉटन की कॉटन की, ठीक है ना, वो ज़्यादा यूज़ करते हैं। तो ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर जरा ध्यान दीजिएगा क्या क्या, why are the white clothes cooler than black clothes, बताइए रीज़न क्या है इसका। क्या अपने पास पहुंचने वाला सारा प्रकाश अवशोषित कर लेते हैं, बताइए, या फिर उनके पास जो भी प्रकाश पहुंचता है वे उसे परावर्तित कर देते हैं, प्रकाश भेदन नहीं होने देते, या फिर सूर्य के प्रकाश को पूर्णतः शीतल कर देते हैं। ये तो मार दो गोली इसमें, ठीक है ना। Option number D, option number A absorb the all lights of that reach its, या फिर दोस्तों whatever light reach them they reflect it, या फिर दोस्तों doesn't allow doesn't allow light to penetrate. तो मेरे हिसाब से इसका आंसर हो जाना चाहिए ऑप्शन नंबर आपका स्टूडेंट्स नहीं, whatever the light will be they reflected, हाँ ये वाला, ठीक है ना, क्योंकि हम प्रकाश को दोस्तों वो ऑब्जर्व नहीं करते हैं, क्योंकि प्रकाश को ऑब्जर्व करने वाला होता है दोस्तों कौन सा कपड़ा, ब्लैक कलर का, ठीक है ना, ब्लैक वाला, ना कि व्हाइट वाला, इसलिए दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर बी आंसर हो जाएगा, ठीक है। आया समझ में किस तरीके से क्या दोस्तों क्वेश्चन को, ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर हो जाएगा। आगे चलना स्टूडेंट्स, आगे दोस्तों देखिएगा मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास है दोस्तों, आप इसमें रिवीजन कर सकते हो, जिसको नहीं पता वो समझ सकता है, ठीक है ना, दोनों तरीके का काम होता है। तरल पदार्थ होता है दोस्तों आपका लिक्विड वाला, उसकी डेंसिटी अगर हम गर्म कर देते हैं तो उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा डेंसिटी पर, ठीक है। ये होता है दोस्तों density is equal to mass upon में एरिया, ठीक है, यानी कि हिंदी बोलते हैं दोस्तों घनत्व बराबर द्रव्यमान बटे आयतन, ठीक है, हाँ आयतन, वॉल्यूम कह देते हैं दोस्तों इसको, वॉल्यूम नॉट एरिया, ठीक है ना। Density of a liquid by heating, दोस्तों अगर उसे आप गर्म करते हो तो तरल पदार्थ को, लिक्विड को, तो क्या प्रभाव पड़ेगा उसके घनत्व पर, क्या वो कम हो जाता है, क्या वो बढ़ जाता है, या वो फिर बदलता ही नहीं है, या फिर दोस्तों दबाव के अनुसार दोस्तों इंक्रीज और डिक्रीज के अकॉर्डिंग क्या करता है दोस्तों, वो बढ़ जाता है या फिर घट जाता है। बताओ जरा इसका क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों आपका, इसमें हो जाएगा दोस्तों आपका क्या, डिक्रीज होता है दोस्तों, क्या होता है, डिक्रीज होता है। जब तरल पदार्थ को दोस्तों आप गर्म कर दोगे तो उसका दोस्तों जो क्या होगा, आयतन बढ़ जाएगा और उसका घनत्व जो है ना कम हो जाएगा, ठीक है। आगे चलूं, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर जरा ध्यान दीजिएगा। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा क्या है, क्वेश्चन नंबर फोर पर आ गए हैं दोस्तों हम करते करते। जब किसी पाषाण खंड को पानी में डुबोया जाता है तो वह में मतलब वह तो वह समान डैश में पानी को विस्थापित कर देता है। समान डैश यानी कि समान घनत्व में पानी को विस्थापित कर देता है, समान विशिष्ट गुरुत्व में पानी को विस्थापित कर देता है, या फिर समान द्रव्यमान में पानी को विस्थापित कर देता है, या फिर समान आयतन में। ऑप्शन यहाँ पे देख देख पा रहा हूँ अपनी स्क्रीन पर, यहाँ पे सेट कीजिए और मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपके कमेंट को देख रहा हूँ। When a block stone is immersed in water, it displaces the water in the same density, specific gravity, mass, volume. बताइए मुझे इसका आंसर क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, बहुत फास्ट। क्वेश्चन नंबर फोर है जिसमें आप देख पा रहे हो दोस्तों पाषाण खंड, जो सॉरी पाषाण खंड, ठीक है ना, काफी सारी जो दोस्तों पुरानी पुरानी चीजें होते हैं उनकी बात हो रही है दोस्तों, ठीक है ना। बट आप मुझे बताइए जब उसको हम पानी में डालते हैं तो विस्थापित कर देता है। सिंपल सी बात है, विस्थापित करने का मतलब क्या होता है, उसकी जगह को विनिमय कर देना। अगर आपने दोस्तों एक 10 बाई 10 का दोस्तों कोई टुकड़ा भी गिरा है ना पानी के अंदर, तो दोस्तों वो अपनी जगह बना लेगा। कुल मिला के दोस्तों किसको विस्थापित कर रहा है, घनत्व को? बिल्कुल भी नहीं। क्या फिर उसको ग्रेविटी को? बिल्कुल भी ना, ना ही वो मास को। किसको कर रहा है, आयतन को, ठीक है ना। वो अपने आयतन, अपने जो दोस्तों उसका आकार है उसके बराबर पानी को विस्थापित कर देता है, ठीक है। आया समझ में? आगे चलो स्टूडेंट्स। चलिए दोस्तों मुझे आप बताइए विशिष्ट गुरुत्व का जो दोस्तों यूनिट है इसकी वीमा क्या है, इसकी यूनिट बताओ, ठीक है ना, विशिष्ट गुरुत्व की, ठीक है, बताना जरा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, जरा ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन स्टूडेंट इसमें क्या पूछा हुआ है, क्वेश्चन नंबर हम पहुंच चुके हैं दोस्तों पांच पे। एक निर्वात में दोस्तों मार्जक भाप के अंतर नियम के अनुसार कार्य करता है, चंद्र में वह कैसे कार्य करेगा। जरा इसको हम इंग्लिश में पढ़ लेते हैं दोस्तों, हिंदी में थोड़ा सा अटपटा लग रहा है। A vacuum cleaner works according to the law of steam. हाँ ये दोस्तों यहाँ तक समझ में आया। एक वैक्यूम क्लीनर दोस्तों वो किस तरीके से कार्य करता है अगर दोस्तों किसके लॉ ऑफ स्टीम के अनुसार। How will it work in the moon, तो दोस्तों वो मून पर किस तरीके से कार्य करेगा, ठीक है। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, जरा ध्यान दीजिएगा। इस क्वेश्चन का आंसर मुझे आप कमेंट करो, ठीक है। पृथ्वी के समान ही कुशल रूप से कार्य करेगा, कतई नहीं करेगा भाई, कार्य नहीं करेगा, ये तो छोड़ दीजिए ऑप्शन को, ये तो बिल्कुल आपसे आउट ऑफ बात कर रहा है। कम कुशलता से कार्य करेगा दोस्तों, कौन कौन दोस्तों, वैक्यूम क्लीनर की बात हो रही है दोस्तों। आप याद कर लेना वायुमंडल से रिलेटेड, ठीक है ना। वायुमंडल दोस्तों आप इसको जो है ना क्या करते, इसे वो लेके चलिए मीडियम, ठीक है ना। कम कुशलता से कार्य करेगा, अधिक कुशलता से कार्य करेगा, क्योंकि दोस्तों पृथ्वी के समान तो वो करने से रहा, क्योंकि दोस्तों अब किसकी बात हो रही है, चंद्र यानी कि चंद्रमा पर, ठीक है ना, चंद्रमा पर वे कैसे कार्य करेगा, तो किस तरीके का कार्य करेगा दोस्तों, वो कतई नहीं करने का, वहां पे कुछ नहीं करने का, मतलब कुल भी कुछ भी नहीं करेगा, विल नॉट वर्क. आपको एक क्वेश्चन याद होगा दोस्तों, अगर चंद्रमा पर दोस्तों कोई धमाका होगा तो क्या उसकी सुनाई धरती पर आएगी, क्या क्या उसकी सुनाई दोस्तों पृथ्वी पर आएगी? बताइए मुझे। ऐसा ऑप्शन होता है जैसे चौबीस घंटे बाद आएगी या फिर आने की नहीं है, तो दोस्तों आप जानते हो कि आने की नहीं है, क्यों नहीं आती दोस्तों? वहां से दोस्तों क्या होता है, चलो इस जो कारण है वो आप मुझे कमेंट करो क्या होता है, ठीक है ना, जो हकीकत में कारण क्या है, ठीक है। मैं वेट कर रहा हूं आपका, आप मुझे कमेंट करो। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर जरा ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित में से प्रकाश का रंग किससे संबंधित है? कोणांक, आवृत्ति, गुणवत्ता, वेग। With which of the following the colour, colour sorry दोस्तों, कलर ऑफ लाइट रिलेटेड, ठीक है ना, एंगल, फ्रीक्वेंसी, क्वालिटी और दोस्तों वेलोसिटी। बताना जरा दोस्तों इसका आंसर क्या होगा दोस्तों। आपका जो प्रकाश का जो रंग होता है वो हमारा किससे रिलेटेड होता है? क्या दोस्तों वो वेग से रिलेटेड होता है, गुणवत्ता से? गुणवत्ता भी छोड़ो और कोणांक भी छोड़ो, ठीक है ना, एंगल और क्वालिटी छोड़ दो दोनों। अब ऑप्शन बी और डी में से आप मुझे फास्टली कमेंट करो कि सर ये वाला है इसका आंसर, ठीक है ना। और जिस भी भाई ने दोस्तों महामैराथन हमने कराई थी, सॉरी दोस्तों ग्यारह बजे, ठीक है, जाकर देख लो, महामैराथन है दोस्तों आपकी सोशल साइंस की, सोशल साइंस की दोस्तों जिस भाई ने नहीं देखी है मैं उसको कह रहा हूँ, ठीक है ना, सोशल साइंस की कंप्लीट महामैराथन दोस्तों आपके लिए कराई जा चुकी है। अब इसका I think ये दोस्तों पार्ट वन है, ठीक है ना, और उम्मीद है दोस्तों पार्ट दो आएंगे, उम्मीद है कि इसका दोस्तों एक पार्ट और आएगा जिसमें आपकी कंप्लीट हो जाएगी सोशल साइंस, ठीक है ना। तो दोस्तों इसका आंसर आपका बी, ऑप्शन नंबर बी, आवृत्ति पर डिपेंड करता है दोस्तों आपका क्या, किस पर डिपेंड करता है? आवृत्ति पर, ठीक है ना, प्रकाश का रंग, ठीक है दोस्तों। जब प्रकाश आता है सूर्य से दोस्तों धरती पर, तो वो कौन सी, क्या अगर मैं देखता हूँ दोस्तों ऑप्शन देता हूँ आपको, लघु या फिर दोस्तों दीर्घ, दो होती हैं दोस्तों आपकी, लघु तरंग दैर्ध्य के रूप में दोस्तों, दीर्घ तरंग दैर्ध्य के रूप में जब प्रकाश धरती पर आता है, तो आप मुझे बताना जरा कमेंट। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर जरा ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट, इसमें क्या कह रहे हैं, इसमें क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ चुके हैं हम दोस्तों। चाक्षुष प्रदर्शन एकक में प्राथमिक रंग होते हैं दोस्तों। कुल मिला के इसको हम इंग्लिश में पढ़ेंगे क्योंकि फुल्ली हिंदी में लिखा हुआ है। देखना जरा, what are the primary colour, primary colour से आप समझ जाओ कि कौन से होते हैं दोस्तों हमारे प्राथमिक रंग। In the visual display unit, visual display unit एकांक होगा दोस्तों, सॉरी एकांक, ठीक है। प्राथमिक रंग कौन कौन से होते हैं दोस्तों, इसका कमेंट करो मुझे आंसर, आप तो इसको जानते होंगे उम्मीद है, ठीक है ना। चलता हूं अगला क्वेश्चन, जरा ध्यान दीजिएगा इसमें क्या आया। क्वेश्चन नंबर एट की तरफ आ चुके हैं दोस्तों। ल्यूमेन एकक है, यानी कि सॉरी दोस्तों ये यूनिट होगा, ठीक है ना, मात्रक दोस्तों, मात्रक। ल्यूमेन जो है दोस्तों वो किसका मात्रक है, ल्यूमेन, ठीक है, ल्यूमेन इज द यूनिट, ये देख पा रहे हो इंग्लिश में दोस्तों, ठीक है ना। फ्लक्स का, लाइट इंटेंसिटी का, या दोस्तों फिर इल्यूमिनेशन, ये दोस्तों लिम, इसकी दोस्तों आई थिंक इंग्लिश गलत लिखी हुई है, डेंसिटी यानी कि प्रदीप्ति घनत्व, या फिर दोस्तों चमक तो खत्म ही हो गई, ठीक है ना, शाइनिंग का तो कुछ भी नहीं है। ल्यूमेन किसका मात्रक है दोस्तों आपका, ज्योति फ्लक्स का, ज्योति तीव्रता का, या फिर दोस्तों प्रदीप्ति घनत्व का।
बताना जरा कमेंट करके मुझे फास्ट। ये है आपका स्टूडेंट्स ल्यूमेन ज्योति फ्लक्स का, ठीक है ना, ज्योति फ्लक्स का दोस्तों आपका आंसर है क्या, ल्यूमेन। और दोस्तों अगर आपसे पूछ ले ज्योति तीव्रता का मात्रक क्या है, तो ये हो जाएगा दोस्तों आपका इसका कैंडिला, ठीक है, क्या है स्टूडेंट्स, कैंडिला, ठीक। दोनों याद कर लेना, पहला भी और दूसरा भी, ठीक है ना। आया समझ में? आगे चलूं, अच्छा क्वेश्चन था दोस्तों, ये यूनिट से रिलेटेड है। आपका अगला क्वेश्चन आ चुका है आपकी स्क्रीन पर, इस क्वेश्चन को पढ़ो और आंसर देने की कोशिश करो। Question number nine, fibre opticals किस सिद्धांत पर काम करते हैं? On what is the on what principle do fibre optics? Option A publication dissemination, complete internal absorption, total internal reflection, या फिर दोस्तों पोलराइजेशन, रोटेशन, पोलराइजेशन रोटेशन। यानी कुल मिला के दोस्तों प्रकाश का प्रकीर्णन, पूर्णांतरिक परावर्तन, पूर्णा सॉरी हाँ पूर्णांतरिक अवशोषण और परावर्तन, और दोस्तों ध्रुवण। फाइबर ऑप्टिक्स की बात कर रहा हूँ दोस्तों, तो ध्रुवण तो खत्म ही कर दो और प्रकाश का प्रकीर्णन भी दोनों खत्म ही कर दो, ठीक है ना। करिए दोस्तों ऑप्शन एनालिसिस करके बहुत बेस्ट वे में। आंतरिक अवशोषण या आंतरिक परावर्तन का भी सुना है कि आंतरिक अवशोषण भी होता है, ये भी नहीं होता ना, तो इसलिए दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा आपका पूर्ण आंतरिक परावर्तन, ठीक है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। इससे रिलेटेड दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट घटनाएं और लिख लेते हैं पूर्ण आंतरिक परावर्तन से। आप जैसे कभी भी दोस्तों रेगिस्तान जाते हो, रेगिस्तान में दोस्तों जो उसकी पेड़ की जो दोस्तों इमेज है वो आपको दोस्तों कहाँ दिखाई देती है, छाया के रूप में दिखाई देती है, इसे कहते हैं दोस्तों मरीचिका, ठीक है। मरीचिका दोस्तों बनना वो भी किसके कारण होता है, वो भी दोस्तों इसी के ही कारण होता है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के ही कारण होता है। हीरे का चमकना, हीरे का चमकना दोस्तों वो भी किसके, सॉरी हीरे का हट भाई, हम्म हीरे का चमकना, ठीक है ना, वो भी किसके कारण होता है स्टूडेंट्स, वो भी होता है दोस्तों पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। और तीसरी घटना आपके सामने है, फाइबर ऑप्टिक किस सिद्धांत पर कार्य करता है, ठीक है। तीनों मतलब तीनों जो क्वेश्चन थे वो एक ही आपके इस क्वेश्चन से रिलेट हो चुके हैं पूर्ण आंतरिक परावर्तन से, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन से, ठीक है। आगे चलूं, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर टेन। क्वेश्चन नंबर टेन है दोस्तों, मोस्ट इंपोर्टेंट है, जरा इस क्वेश्चन को पढ़िए फिर दोस्तों इसका आंसर देने की पूरी कोशिश कीजिए। आकाश किस कारण से नीला होता है? आकाश का रंग दोस्तों किस कारण से नीला होता है? Why the sky is blue? Reflection of a sunlight, refraction of a sunlight, ये रिफ्लेक्शन है, रिफ्रैक्शन है, और scattering of shorter wavelength of a sunlight in the atmosphere. Option number D, scattering of a longer wavelength of a sunlight in the atmosphere. मैं आपको बता रहा था दोस्तों, जैसे सूर्य का प्रकाश धरती पर आता है दोस्तों शॉर्टर वेवलेंथ में आता है या फिर दोस्तों लॉन्गर वेवलेंथ में आता है। तो ये था दोस्तों वही क्वेश्चन, ठीक है ना, उसी के हिसाब से बात कर रहा हूँ अब।
सूर्य के प्रकाश के परावर्तन के कारण, अपवर्तन के कारण, वायुमंडल में दोस्तों लघुत्तर तरंग दैर्ध्य का प्रकीर्णन के कारण, या फिर दोस्तों आपका दीर्घ तरंग दैर्ध्य का वाला। बताना जरा कौन सा ऑप्शन है इसमें से फास्ट। आकाश का नीला रंग, नीला हो दोस्तों आप याद कर लेना परकीनर्ण। कौन सा दोस्तों? परकीनर्ण, ठीक है ना। बट कौन सा दोस्तों आपका, कौन से वाला, ये होता है दोस्तों आपका लघु, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर सी। कौन सा स्टूडेंट्स? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। आया समझ में? ऑप्शन नंबर सी, वायुमंडल में सूर्य के प्रकाश के लघुत्तर तरंग दैर्ध्य का प्रकीर्णन के कारण दोस्तों आपका जो आकाश है वो नीले कलर का दिखाई देता है, ठीक है। आगे चलूं, अगला क्वेश्चन जरा ध्यान दीजिएगा। इसमें क्या पूछा हुआ है स्टूडेंट्स आपसे, इसमें पूछा हुआ है क्वेश्चन नंबर इलेवन, निम्न में से कौन सा सदा वस्तु की छोटी छवि बनाएगा दोस्तों? हमेशा दोस्तों वस्तु की छोटी छवि बनाता है एज कंपेयर टू दोस्तों वस्तु के, ठीक है ना। प्रतिबिंब जिसे कहते हैं, प्रतिबिंब बनेगा जो उसके सामने रखी जाए। सिंपल सी बात है दोस्तों, बताना जरा इसका क्वेश्चन का आंसर क्या है। इलेवन नंबर का क्वेश्चन आपका, which of the following always produce the smaller image of the object place in the front of it, ठीक है। Plane mirror, convex mirror, convex lens, या फिर दोस्तों कॉनकेव मिरर। बताइए इसमें से कौन सा हो जाएगा आपका? लेंस तो खत्म ही कर दीजिए दोस्तों क्योंकि इमेज बन रही है, दर्पण। तो कौन सा है इलेवन नंबर का? ये है दोस्तों आपका उत्तल दर्पण, हमेशा, ठीक है ना, उत्तल दर्पण हो गया तैयार, ठीक है ना, उत्तल दर्पण। समतल दर्पण की दोस्तों अधिकतम दूरी कितनी होती है, कमेंट करो मुझे इसका आंसर। और न्यूनतम दृष्टि की दूरी कितनी होती है दोस्तों, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी, सॉरी स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी दोस्तों, डिस्टेंस होती है आपकी जो मतलब स्पष्ट हो दोस्तों, क्लियर हो, वो कितनी होती है, कमेंट करना। ये सारे क्वेश्चन आपको करा चुका हूँ, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर जरा ध्यान दीजिएगा, इस क्वेश्चन से आपसे क्या पूछा हुआ है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है दोस्तों, होलोग्राम किसे कहते हैं? होलोग्राम किसी पे दोस्तों आप जैसे आप देख पा रहे हो गोल्ड पर दोस्तों अब क्या हो गया दोस्तों, होलोग्राम आएगा कि वो कितने कैरेट का है और दोस्तों किस तरीके की क्वालिटी का होलोग्राम, मोहर बोलते हैं, जैसे मोहर हो गई दोस्तों, ठीक है ना, इस तरीके की। तो what is a hologram? Hologram आवर्ती विवर्तन दर्शाने के लिए ग्राफीय निरूपण, त्रिविमीय एमआरआई, या फिर दोस्तों एक त्रिविमीय छवि के पुनरुत्पादन के लिए फोटोग्राफ रिकॉर्ड, या फिर दोस्तों आपका एक द्रव क्रिस्टल प्रदर्शन। इसको तो गोली मार दो ऑप्शन को लास्ट वाले को, ठीक है। बताओ मुझे कौन सा हो जाएगा दोस्तों बारहवें नंबर का answer. Graphical representation to show the frequency distribution, three D MRI, ये भी छोड़ दो option. Photographic record reproduction of a three dimensional image, तो इसका आंसर दोस्तों आपका हो जाएगा option number C, photographic record for reproduction three dimensional image, ठीक है ना। एक त्रिविमीय छवि के पुनरुत्पादन के लिए फोटोग्राफिक रिकॉर्ड दोस्तों उससे पहले रखा जाता है, जिससे आपका कौन जो इसने बनाया है वो और जो खरीद रहा है वो दोनों को पता रहे कि हाँ किस तरीके की क्वालिटी का था, उस पर किसका होलोग्राम था, ठीक है ना। आगे चलूं, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, पारदर्शी दोस्तों ट्रांसपेरेंट, ठीक है ना, पारदर्शी किस सिद्धांत पर काम करता है दोस्तों? On what will the principle do the visionary work? Refraction, total internal reflection, diffraction, reflection, अपवर्तन, पूर्णांतिक परावर्तन, विवर्तन या परावर्तन। बताना जरा कौन सा हो जाएगा स्टूडेंट इसमें से आंसर इसका, बताओ कौन सा स्टूडेंट्स? परावर्तन, ठीक है। रिफ्लेक्शन के कारण दोस्तों कौन सा पारदर्शी किस सिद्धांत पर कार्य करता है? आपके परावर्तन पर सिद्धांत पर कार्य करता है, ठीक है। आगे चलूं, पंद्रह नंबर का, फोर्टीन नंबर का क्वेश्चन है स्टूडेंट जो आपका आया है, ये वाला क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है। देखेंगे जरा दोस्तों इसमें क्या पूछा हुआ आपसे। ऑप्टिक फाइबर का यूज कहाँ होता है? ऑप्टिक फाइबर का यूज, ठीक है ना, कैट स्कैन में, एक्सरे में दोस्तों, अल्ट्रासाउंड के स्कैन में, या फिर दोस्तों एंडोस्कोपी में। ऑप्शन फर्स्ट और सेकंड तो खत्म ऐसे हो जाते हैं दोस्तों, एक्सरे में ऑप्टिक फाइबर का यूज नहीं होता है, ठीक है ना। कैट स्कैन, एक्सरे, अल्ट्रासाउंड या फिर दोस्तों endoscopy. Where is optic fibre used? ये किया जाता है दोस्तों आपका एंडोस्कोपी में, ठीक है ना। एंडोस्कोपी में दोस्तों हम ऑप्टिक फाइबर का यूज करते हैं, ठीक है, ऑप्टिक फाइबर, ठीक है। आगे चलूं, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों, बहुत अच्छे क्वेश्चन आते आ चुके हैं आपकी स्क्रीन पर जो आप पंद्रह से स्टार्ट हुए हैं, इजी हैं, बहुत ईजी है। वाहनों के आगे तो दोस्तों दीपों में किस प्रकार की दर्पण का इस्तेमाल होता है? जो दोस्तों हेडलाइट होती है ना, हेडलाइट, ठीक है, उसमें हम कौन से लैंप का यूज करते हैं, ठीक है ना, सॉरी दर्पण, ठीक है ना। अगर देखा जाए दोस्तों, which type of a mirror is use in the front lamp of vehicles? Plane, concave, convex, parabolic. बताना जरा दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा? समतल, अवतल, उत्तल, परवलय। आपकी दोस्तों गाड़ी होती है, गाड़ी के आगे दोस्तों इस तरीके का होता है ना, वो लाइट जो होती है आगे की, ठीक है। बताना कौन से लेंस का यूज कर, दर्पण का यूज करते हैं? हम करते हैं परवलय दर्पण का, पैराबोलिक का, ठीक है ना, परवलय दर्पण का यूज करते हैं दोस्तों हम, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, जरा ध्यान दीजिएगा इस क्वेश्चन में आपसे पूछा क्या हुआ है। कारों के हेडलैम्प में, अच्छा हेडलैम्प में प्रयुक्त होते हैं, ये वही क्वेश्चन है, रिपीट हो चुका है स्टूडेंट, ठीक है ना। इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट कर देना। सेवनटीन नंबर का क्वेश्चन है स्टूडेंट, सेवनटीन नंबर पे देखिएगा क्या पूछा हुआ है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, प्रकाश को सूर्य से पृथ्वी तक पहुंचने में कितना टाइम लगता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया। इसका दोस्तों आपको मून का भी बता दो आप, मैं बता दे रहा हूँ दोस्तों आपको मून का, इसका आप मुझे बताइए कौन सा होगा। मून का पहुंचता है दोस्तों आपका वन पॉइंट थ्री सेकंड में, ठीक है ना, वन पॉइंट थ्री सेकंड में, ठीक है।
दोस्तों इसका आप मुझे कमेंट कर देना, सूर्य का। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, क्वेश्चन नंबर 18। 18 में आपसे क्या पूछा हुआ है, सूर्य के विकिरण का पराबैंगनी किस परत के कारण पृथ्वी के वायुमंडल में नहीं पहुंच पाता है? जो दोस्तों पराबैंगनी किरणें प्रकाश जो होती हैं वो दोस्तों पृथ्वी के, पृथ्वी तक, उसके वायुमंडल तक नहीं पहुंच पाती है। क्यों नहीं पहुंच पाती है दोस्तों? क्योंकि आपके और हमारे जो दोस्तों क्या कर रहा है दोस्तों, लाइफ को सेव कर रहा है पराबैंगनी किरणों से। कौन कर रहा है दोस्तों? आपका ऑक्सीजन कर रहा है क्या? बिल्कुल नहीं। हाइड्रोजन? कतई नहीं। ओजोन कर रहा है स्टूडेंट्स, ओजोन, ठीक है ना। कौन कर रहा है? ओजोन। तो due to a which layer of ultraviolet lights of a sun radiation does not reach the earth of atmosphere, option number C ozone, ठीक है, ठीक है ना। अब देखिएगा दोस्तों ओजोन, ओजोन डे कब मनाया जाता है? ठीक है, 16 सितंबर को मनाते हैं दोस्तों ओजोन डे, ठीक। एक तो क्वेश्चन ये हो गया, ठीक, याद हो जाएगा, ओजोन डे 16 सितंबर को। दोस्तों एक क्वेश्चन है आपका, एनवायरनमेंट डे, एनवायरनमेंट डे कब मनाते हैं? एनवायरनमेंट डे कब मनाते हैं? कमेंट करो इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर जरा ध्यान दीजिएगा, वर्णांधता। दोस्तों जो वर्णात वर्णांधता, कलर ब्लाइंडनेस का जो रोग होता है दोस्तों, जिसमें जो दोस्तों रोगी और दोस्तों जो व्यक्ति होता है वो रेड और ग्रीन कलर में फर्क नहीं कर पाता है, इसे कहते हैं दोस्तों वर्णांधता को कौन से लेंस के द्वारा दूर किया जा सकता है? बताइए जरा इसका आंसर बताइए आप मुझे, अगर दोस्तों आपको पता होगा, आपने प्रकाश प्रकाश लेंस वेंस पढ़ रखा है अच्छे तरीके से। The defect of a colour blindness can be removed by the using which lens? क्या हम दोस्तों उसको लेंस लगाकर दूर कर सकते हैं क्या? बताइए जरा मुझे। बिल्कुल भी नहीं, इनमें से कोई सा भी ऑप्शन नहीं होगा, ठीक है ना। हम कोई सा भी लेंस उसमें यूज नहीं करते हैं, वो दोस्तों होगा by treatment of a doctor, doctor के द्वारा दोस्तों कोई ट्रीटमेंट हो उसके हिसाब से हो सकता है, यानी कि ऑपरेशन हो सकता है, बाकी इसका कोई इलाज नहीं है, ठीक है। क्योंकि दोस्तों ये कौन सी बीमारी होती है? जेनेटिक होती है स्टूडेंट्स, जेनेटिक, ठीक है ना, इस वजह से, ठीक। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, वायुमंडल, वायुमंडल की ऊपरी परत द्वारा किस प्रकार की विकिरणों का अवशोषण किया जाता है? जो दोस्तों ऊपरी परत होती है वायुमंडल की, उसमें से ये क्वेश्चन वही रिपीट हो गया दोस्तों, बस इसका मोड चेंज हो गया आपकी बार। Which type of radiation absorbed by the upper layer of atmosphere? कौन सी दोस्तों? पराबैंगनी। कौन सी स्टूडेंट्स? पराबैंगनी किरणों का अवशोषित कर लेता है दोस्तों कौन? ओजोन परत, ठीक है, ओजोन परत।
हो जाएगा तैयार। आगे चलो स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर 20 आप पहुंच चुके हैं यहाँ तक दोस्तों। 21 क्वेश्चन है आपका, लकड़ी के एक टुकड़े को पानी के नीचे पकड़कर रखने पर उस पर कितना उत्प्लावन बल होगा। आप पानी के अंदर हो दोस्तों, आपने एक लकड़ी का गुटका पकड़ रखा है, ठीक है ना, हाथ से, ठीक है। तो उम्मीद है दोस्तों आप मुझे बताइए दोस्तों उसको जो वेट है वो किस तरीके का, जो फोर्स लगेगा, सॉरी उत्प्लावन बल, ठीक है ना, किस तरीके का लगेगा। What will be the buoyant force on a piece of a girl holding, किस तरीके का लगेगा, लकड़ी के बाहर के बराबर, लकड़ी के बाहर के से कम, या फिर लकड़ी के बाहर से अधिक, या फिर दोस्तों कतई नहीं लगने का। ये तो खत्म हो गया ऑप्शन लास्ट वाला। तो 21 नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों, उसके बाहर के बराबर लगेगा, ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर जरा ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट, इसमें क्या पूछा हुआ आपसे, निम्नलिखित में से कौन सा कैंटिलीवर बीम का उदाहरण है। कैंटिलीवर बीम का उदाहरण दोस्तों आपसे पूछा हुआ है। Which of the following as an example of a cantilever beam, कौन सा है स्टूडेंट इसमें से? ये है दोस्तों आपका कौन सा, ब्रिज, पुल। कौन सा है दोस्तों, ब्रिज, ठीक है। ये आपके कैंटिलीवर बीम का बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट एग्जाम्पल है, क्योंकि दोस्तों ब्रिज जो होता है दोस्तों वो इस तरीके का होता है। ये दोस्तों कैंटिलीवर के सिद्धांत पर उसके यहाँ उसका एक मोस्ट इंपोर्टेंट एग्जाम्पल हो जाता है, ठीक है ना। या फिर दोस्तों एक होता है प्लेन, ठीक है। आगे चलूं, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, वायुमंडलीय हवा पृथ्वी पर रखी जाती है। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 23 है, वायुमंडलीय हवा जो होती है वो पृथ्वी पर रखी जाती है। Atmospheric air kept on earth by gravity, by wind, by clouds या by rotation of earth. 23 simple सी बात है दोस्तों, पवन के द्वारा थोड़ी ना, ये तो ऑप्शन सारे के सारे गलत हैं आपके। इसमें से दोस्तों बस आपका ऑप्शन नंबर ए ये वाला हो जाएगा ठीक, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर है दोस्तों। ग्रेविटी, ग्रेविटी के द्वारा दोस्तों जो हवा होती है वो नीचे की तरफ तो आती है, ये थोड़ी ना कि ऊपर ऊपर से निकल जाएगी, ऐसा तो होता नहीं। तो दोस्तों जब वो घूमती है ना तो वो अर्थ पे दोस्तों उसके सरफेस पे दोस्तों अंदर भी जाती है, जहाँ एब्जॉर्ब होता है वहां पे भी जाती है। तो इसलिए दोस्तों क्या ग्रेविटी के हिसाब से, ठीक है ना, किसके हिसाब से दोस्तों, ग्रेविटी, ठीक है। अब देखिएगा दोस्तों वायुमंडल में पाई जाने वाली कौन कौन सी गैस इंपॉर्टेंट है। नाइट्रोजन कितनी पाई जाती है दोस्तों, 78%, याद कर लेना जो मैं लिखवा रहा हूँ, ठीक है। नाइट्रोजन होगी दोस्तों। फिर पाई जाती है दोस्तों ऑक्सीजन, मोस्टली जो बता रहा हूँ ये 78%, ये 21%, ठीक। उसके बाद में दोस्तों आपकी पाई जाती है स्टूडेंट्स आर्गन गैस 0.93%, 0.93%, ठीक है ना। उसके बाद में पाई जाती है दोस्तों आपकी कौन सी, 0.03 कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, इतने परसेंट। तो दोस्तों मुझे गैस लगी मैंने आपको बता दी, नाइट्रोजन पाई जाती है, ऑक्सीजन पाई जाती है, आर्गन पाई जाती है, कार्बन डाइऑक्साइड पाई जाती है, पाई बहुत सारी जाती हैं दोस्तों, जो मेन गैस है वो यही है, ठीक है। आगे चलूं, 24 चुंबक रक्षक किसके टुकड़े होते हैं दोस्तों? What are the pieces of a magnet protector.
किसके टुकड़े होते हैं? निकिल के, कोबाल्ट के, स्टील के, फिर नरम लोहे के। किसके टुकड़े होते हैं स्टूडेंट्स? कमेंट करो मुझे फास्ट। क्वेश्चन नंबर 24, ये होते हैं दोस्तों आपके सॉफ्ट आयरन के, यानी कि दोस्तों नरम लोहे के, ठीक है। कौन से दोस्तों? चुंबक रक्षक के जो टुकड़े होते हैं वो किसके होते हैं? नरम लोहे के, ठीक। आगे चलूं, अगला क्वेश्चन इस सीरीज का लास्ट क्वेश्चन है, 25 नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों। देख रहे होंगे दोस्तों आपका लास्ट क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन लिया हुआ है, पढ़ो जरा इसको पहले तो। बिजली के जो दोस्तों हाई वोल्टेज होती है, उसके जो तार होते हैं उस पर बैठे हुए पक्षी को दोस्तों करंट मारने नहीं होता है दोस्तों, उसको विद्युत मारने नहीं होता है। क्या मतलब वो जो पक्षी होते हैं उनको करंट नहीं लगता है, क्या होता है, कारण क्या होता है? A bird sitting on a high voltage electric wire does not get the electric electrocuted because it has high resistance. कतई नहीं। It makes a contact with the ground. It does not become a closed path for the flow the electric current. या फिर दोस्तों his feet are electro electric, ये तो है ही नहीं, ऑप्शन नंबर ए भी नहीं है और दोस्तों आपका डी भी नहीं है। उसमें उच्च प्रतिरोध क्षमता होती है, ये भी नहीं होता दोस्तों। उसके पैर सह विद्युत रोधी होते हैं, ये भी नहीं होता, ठीक है ना। चिड़िया होती है दोस्तों, बैठी रहती है दोस्तों तार पे दोस्तों, उसके जो पैर होते हैं इन पर दोस्तों जो पाथ पाथ, ठीक है ना, वह विद्युत धारा के प्रवाह के लिए समर्थ पथ नहीं बनता है, ठीक है ना। जिस पर वो बैठते हैं दोस्तों वहां पर की बात कर रहे हैं, मतलब क्या, it does not become a closed path for the flow of electric current, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका सी आंसर है स्टूडेंट्स, कौन सा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, ये देख लेना ऑप्शन नंबर सी। इसको मैं मिटा देता हूँ हल्का सा, इसका आंसर ही बता देता हूँ क्योंकि बाई मिस्टेक पता लगा, इतनी सारी भीड़ में पता ही नहीं लगेगा आंसर कौन सा था। कौन सा था स्टूडेंट इसका आंसर, ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। और दोस्तों हमने लास्ट क्वेश्चन आपका 25 तक कंप्लीट कर चुके हैं। उम्मीद है दोस्तों आप मुझे कमेंट करोगे कि सर मेरे 25 में से कितने बनने, 20 बनने हैं, ठीक है ना। तो मैं दोस्तों आपका स्कोर देखता हूं तो उससे दोस्तों मुझे मोटिवेशन मिलता है, इसलिए दोस्तों मैं डेली आपके लिए प्रैक्टिस सेट लेके आता हूं। तो ज़रूर कमेंट करना दोस्तों। बाकी दोस्तों सभी भाइयों को हैप्पी न्यू ईयर 2022 दोस्तों, और अच्छे तरीके से तैयारी करते रहो दोस्तों। एक महीना पूरे झोंक दो अपने आप को दोस्तों, 100% देने की कोशिश करो क्योंकि आपका एग्जाम नज़दीक है, कम से कम 25 दिन आपके एग्जाम के बीच बचे हुए हैं, ठीक है ना, 20 से 25 दिन जो भी आपके, तो झोंक दो पूरा अच्छे तरीके से। तो चलिए दोस्तों, good bye, thank you all of you.